फलका थाना छेतर की राजदानी गाउं में शुक्रवार के सुबध दिल दैला देने वाल ये घट्टा सामनी आई है जिसमें साथ वर्षिये बोगिया देवी की सोय वस्ता में धारदार हथियार से मार कर उसको हत्या कर दी गई है इस मामले में कटिहार पुलिस के द्वारा फॉरंसिक टीम ने बुलाया साथ ही महद 24 घंटे के अंदर इस मामले का उध्यार क कटिहार पुलिस ने कर दीया है समर्णाले सेथ कार्याले में स्पी चितेंद्र कुमार ने प्रेश्च वारता के माध्यम से बताया कि इस हत्ता के पीछे की वज़ा अंध विश्वास है गाउ के ही रहने वाले शिवनंदन कुमार उर्फ चिप्पू के घर दो लोगों की मौत हुई थी और इस मौत का महज़ वज़ा उन्होंने गाउं के ही 60 वर्षी बुगिया दीवी पर लगाया है और इसे को लेकर के व्रिद महला की हत्त्या कर दे गई है इस मामले में शिवनंदन कुमार के अलावे तांतरिक शडानन, रिशी, डुबी, विरेंदर रिशी और लेहू रिशी को कटिहार पुलिस ने गिरफतार किया है इस घटना के पीछे की वज़ा के बारे में पुलिस सभी छानबीन कर रही है कटिहार अस्पिजी रिंद्र कुमार्डी क्या कुछ कहा है जराध्यांस सुनियस रिपोर्ट में कटिहार जिलांत्रगत पलका थाना च्छेत्र में कल 12.10 को एक रात्री में 12.13 की रात्री में एक सोय हुए अवस्था में एक बिद महिला की तारदार हतियार से हमला करके खर्ट्या कर दिए घटना जो है उसकी जो गंभीता उसको देखते हुए और मंडल पुलिस प्रादिकारी सदर इनके नेत्रित में एक साइटी का गठन हुआ और लगबग हम लोग ने 24 गंटे के अंदर ही पूरे कांड का उद्वेदन कर लिया है इसमें कुल अभी तक लोगोंने पांच अपरा दी जो है इसमें गिरबतार किये हैं जो दबिया है जो खून लबा दबिया जिस हतियार जो यूज हुआ है वो भी बरामद है मुबाइल है और 7000 रुपया है जो कि दिया ग इनका इनके पिता जी की साप कटने से मिर्ट्व हो गई थी लगवग 2-3 साल पहले और इनके भतीजा के अभी मिर्ट्व हो गई है दो महीन अपले है तो जो मिर्टिका है उस पर ये लोग आरोप लगाते थे कि उसी के कारण जो है ये मिर्ट्व हुई है इसमें एक भगत ह जिसका नाम सदानन रिशी है वो भगत जो है उसमें सहयोग करता था कि ये जो हत्या हुई है पहले जो दो उसमें इस महिला का ही हाथ है तो इसी में जो है इन लोगों ने मिल करके सीव नंदन कुमार का जीजा है उसका नाम है लेलू रिशी वो है उसकी बहन है रूवी दे कह सकते हैं. कह सकते हैं.